नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर हर हाल में बने नियोजन नीति। झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रोम ने कहा है कि राज्य सरकार Jharkhand की जनता का सौदा करने में तुली है। हम लोग उन्नीस सौ बत्तीस की बात करते हैं तो गिरिडीह के विधायक विरोध करते हैं। उन्होंने कहा कि हमारी मुख्य मांग उन्नीस सौ बत्तीस खतियान के आधार पर स्थानीय नियोजन नीति लागू कराना है। उन्होंने यह भी कहा है कि मुझे पार्टी से निकाल सकते हैं, माटी से नहीं। लोबिन रविवार को पुरानी विधानसभा के मैदान में आयोजित महाजुटान में बोल रहे थे। आयोजन उन्नीस सौ बत्तीस खतियान आधारित स्थानीय नियोजन नीति सहित अन्य झारखंडी मुद्दों पर Jharkhand बचाओ मोर्चा ने किया था। महाजुटान में कई आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठनों के अलावा कई जिलों से आए लोग हजारों की संख्या में मौजूद थे। लोबिन ने कहा है कि एक तरफ सरकार को सत्ता जाने का डर सता रही है तो दूसरी ओर सरकार बचाने के लिए विधायकों को रायपुर ले जाया गया है। उन्होंने कहा है कि मैं रायपुर नहीं गया क्योंकि मुझे आदिवासी मूलवासी की चिंता है। Hemant सरकार को स्थानीय नियोजन नीति बनाना होगा। लोबिन ने कहा है कि हम गरीब का बेटा हैं, हमें अपना अधिकार चाहिए। आदिवासी नाबालिग छात्रा से दुष्कर्म के आरोपी सहरुद्दीन की रिम्स में मौत। Jharkhand के रांची जिले के बेड़ो प्रखंड स्थित नरकोपी थाना क्षेत्र में आदिवासी नाबालिग छात्रा से घर में घुसकर दुष्कर्म करने के आरोपी सहरुद्दीन अंसारी उर्फ रिंकू की रिम्स में इलाज के दौरान मौत हो गई। आपको बता दें कि पुलिस ने नाबालिग से दुष्कर्म के आरोप के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उसे जेल भेज दिया था। रांची जिले के बेड़ो प्रखंड के नरकोपी थाना क्षेत्र में घर में घुसकर आदिवासी नाबालिग बिटिया से दुष्कर्म के आरोपी सरुद्दीन अंसारी उर्फ रिंकू को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया था। आपको बता दें कि आरोपी नाबालिग छात्रा का पीछा करते हुए घर तक पहुंच गया था। घर में अकेला देख उसने दुष्कर्म किया था। Jharkhand में सातवीं कक्षा से ही मिलेगी इंजीनियरिंग व मेडिकल की कोचिंग। सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं को शुरुआत से ही मेडिकल, इंजीनियरिंग व क्लैट की तैयारी कराई जाएगी। इसका उद्देश्य है कि बच्चों को माध्यमिक कक्षा से ही उसके लिए तैयार किया जा सके। अब तक उच्च विद्यालय की छात्र छात्राएं इसमें शामिल हो रहे थे, लेकिन अब इसकी शुरुआत सातवीं कक्षा से ही की जाएगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग की ओर से आकांक्षा केंद्र जूनियर के शुरुआत की घोषणा की गई है। इसमें नामांकन के लिए कक्षा छः, सात, आठ व नौवीं कक्षा पास छात्र छात्राएं यानी कक्षा सात, आठ, नौ तथा दसवीं में अध्ययनरत छात्र छात्राओं को मौका मिलेगा।
dumka के किशोरी की बड़ी बहन को उपभोक्ता फोरम में नौकरी। पेट्रोल से जलकर मरी dumka की बेटी के स्वजन को भविष्य में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। जिला प्रशासन पूरे परिवार की हर संभव मदद कर रहा है। मृतका की बड़ी बहन को उपभोक्ता फोरम में कंप्यूटर ऑपरेटर की नौकरी मिल गई है। रविवार को विधायक बसंत सोरेन ने आवास जाकर बहन को नियुक्ति पत्र दिया। dumka की बेटी को 23 अगस्त की सुबह मोहल्ले के ही शाहरुख हुसैन और उसके साथ ही नईम ने सोते समय पेट्रोल डालकर आग लगा दी थी। 27 अगस्त की रात रांची रिम्स में उसकी मौत हो गई थी। आईटीआई पास 1700 युवकों को नौकरी देगी Jharkhand सरकार, मंत्री भोक्ता। श्रम नियोजन मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने रविवार को कहा है कि राज्य सरकार आईटीआई पास 1700 युवकों को शीघ्र नौकरी देगी। इसके लिए तैयारी शुरू कर दी गई है। चतरा के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में पुरानी पेंशन आभार रैली को संबोधित करते हुए मंत्री ने यह ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि आने वाले समय में राज्य में विभिन्न पदों पर बड़े पैमाने पर नियुक्तियां होगी। पचास हजार शिक्षकों की नियुक्तियों को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। National movement for old pension scheme Jharkhand की चतरा जिला इकाई की ओर से आयोजित पेंशन आभार रैली में भोक्ता ने कहा कि कर्मचारी सरकार की रीढ़ होती हैं। जेपीएससी अध्यक्ष मैरी नीलिमा केरकेट्टा के साथ कई चुनौतियाँ। Jharkhand में लंबे अंतराल के बाद Jharkhand लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष को लेकर फैसला आया है। भारतीय प्रशासनिक सेवा की एक सेवानिवृत्त अधिकारी मैरी नीलिमा केरकेट्टा को अध्यक्ष बनाया गया है। आयोग के इतिहास में पहली बार कमान किसी महिला के हाथों में है और इसके साथ ही कई पुरानी चुनौतियों का सामना भी उन्हें करना होगा। सबसे बड़ी चुनौती है समय पर परीक्षाओं का आयोजन कराना। ऐसा होने से युवाओं को रोजगार के अवसर तो मिलेंगे ही, लोगों में आयोग के प्रति विश्वास का माहौल भी तैयार होगा। भारत जोड़ो यात्रा के बीच हेमंत सोरेन का मुंह ताक रही कांग्रेस। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अगुवाई में महागठबंधन सरकार गठन के तीन वर्ष पूरे होने जा रहे हैं, लेकिन अभी तक बोर्ड निगमों का पुनर्गठन नहीं हो सका है। ऐसा नहीं होने से बोर्ड निगम में जगह पाने की आस लाए कई कांग्रेसियों का धैर्य टूटता जा रहा है और प्रदेश नेतृत्व से लेकर केंद्रीय नेतृत्व तक अपनी बात पहुँचा रहे हैं। हालाँकि अभी राजनीतिक अस्थिरता के कारण फैसले में देरी की संभावना है। इधर बीस सूत्री कमेटियों का पुनर्गठन भी अभी तक नहीं हो सका है। रांची और dumka जिले के लिए इसकी घोषणा अभी तक लंबित है।
Ranchi की छात्रा का खौफ, dumka जैसी वारदात न हो जाए। Ranchi के ओरमांझी थाना क्षेत्र स्थित project plus two high school Sadma में 5 सितंबर को मुस्लिम समुदाय के कुछ युवकों द्वारा न सिर्फ स्कूल की बच्चियों के साथ छेड़छाड़ की गई, बल्कि शिक्षकों और छात्रों के साथ मारपीट भी की गई। इस दौरान आरोपी हथियार लहराते देखे गए। इस मामले में नौवीं क्लास में पढ़ने वाली छात्र डरी सहमी सी हुई है और अब वह स्कूल जाने से डर रही है। बच्ची को डर है कि कहीं उसके साथ dumka जैसी वारदात न हो जाए। बता दें, सदमा स्कूल में रविवार की वजह से भले आज पढ़ाई न हो रही हो, लेकिन स्कूल के बाहर पुलिस वालों की तैनाती जरूर है। वहीं स्कूल के बाहर शिक्षक दिवस के दिन हुई वारदात की चर्चा भी है। Jharkhand में गलत नियम की वजह से बच्चों की पढ़ाई बाधित। राज्य के हाई स्कूलों में शिक्षकों का पद विषय के अनुरूप सृजित किया गया है। विद्यालय में छात्र संख्या के अनुरूप नहीं बल्कि विषय के आधार पर शिक्षक की नियुक्ति होती है, लेकिन अब विद्यालयों में छात्र संख्या के अनुरूप शिक्षकों का पदस्थापना किया जाएगा। Ranchi के डीईओ कार्यालय द्वारा शिक्षकों के पदस्थापना की तैयारी शुरू कर दी गई है। कार्यालय द्वारा 40 छात्र पर एक शिक्षक के पदस्थापना के नियम के आधार पर स्कूलों में शिक्षकों की लिस्ट जारी की गई है। Jharkhand में मौसम की वजह से धान के उत्पादन में कमी। Jharkhand में इस बार समय पर बारिश नहीं होने का असर खाद्यान्न उत्पादन पर दिखेगा। चालू खरीफ मौसम में मात्र अठारह पॉइंट तीन दो लाख टन ही धान उत्पादन का अनुमान है। राज्य गठन के बाद इस वर्ष सबसे कम खाद्यान्न उत्पन्न होने की उम्मीद है। यह जानकारी राज्य सरकार के कृषि विभाग ने भारत सरकार को भेजे गए पहले एडवांस एस्टीमेट में दी है। 31 अगस्त तक खरीफ मौसम के दौरान खेतों में लगी फसल के आधार पर रिपोर्ट भेजी जाती है। पहले अनुमान में खेतों में लगाई गई फसलों को आधार बनाया जाता है। इसमें कहा गया है कि इस वर्ष खरीफ मौसम में 31 अगस्त तक 7.37 लाख हेक्टेयर जमीन में ही धान लग पाया है। प्रति हेक्टेयर चौबीस सौ पचासी किलो धान उत्पादन की उम्मीद की गई है। मालिक की मौत पर रोया बछड़ा, मुखाग्नि में हुआ शामिल। हीरा और मोती दो बैलों की कहानी तो आपने सुनी ही होगी। सनातन संस्कृति में गाय को माता का स्थान भी दिया गया है। मालिक और पशुओं के प्रेम की भी कथाएँ हैं। इसमें महाराणा प्रताप का चेतक और हाथी राम प्रसाद का भी नाम आता है। परंतु चौपारण के चैथी में शनिवार को ऐसी ही एक अकल्पनीय घटना हुई, जिसे लेकर पूरे दिन चौपारण और देर रात इंटरनेट पर चर्चा होती रही। दरअसल चौथी गांव में एक बछड़े ने अपने मालिक की मौत पर शमशान घाट पहुंचकर रोया ही नहीं, बल्कि चिता पर रखे शव की अन्य लोगों के साथ परिक्रमा भी किया, बल्कि उसे चूमा और तब तक वह वहां से नहीं हटा जब तक उसका पार्थिव शरीर पंच तत्वों में विलीन नहीं हो गया।
जामताड़ा का रेस्टोरेंट संचालक निकला साइबर ठग। उत्तर प्रदेश के बलिया के सेवानिवृत्त हेड कांस्टेबल भुवनेश वर्मा के बैंक खाते से पेंशन चालू करवाने के नाम पर पचपन लाख रुपए उड़ाने वाले साइबर ठग को यूपी पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार युवक जामताड़ा शहर के सुभाष चौक स्थित ओम साई रेस्टोरेंट का संचालक सोनू मंडल है, जबकि ठगी का मास्टरमाइंड सोनू के भाई द्वारिका मंडल उर्फ पी टू फरार हो गया। उसने अपना मोबाइल फोन भी बंद कर रखा है, जिस वजह से टेक्निकल सेल को उसका लोकेशन नहीं मिल पा रहा है। रांची हिंसा में सीआईडी ने ग्यारह लोगों के खिलाफ दायर की चार्जशीट। भाजपा नेत्री नूपुर शर्मा के विवादित बयान के खिलाफ रांची में हुए बवाल और हिंसा मामले को लेकर सीआईडी ने अपनी चार्जशीट दायर कर दी है। रांची के मेन रोड में 10 जून को जुम्मा की नमाज के बाद हिंसा हुई थी। इस दौरान उपद्रवियों द्वारा जमकर तोड़फोड़ की गई थी। वहीं इस हिंसा में करीब दर्जन भर पुलिसकर्मी भी घायल हुए थे। 10 जून को हुई हिंसा के मामले में सीआईडी ने अपनी चार्जशीट में बताया है कि जुमे की नमाज के बाद उपद्रव, पत्थरबाजी व गोलीबारी की गई थी। सीआईडी ने चार्जशीट में जिक्र किया है कि उपद्रवी सुनियोजित तरीके से इस हिंसा में शामिल हुए थे। उनके पास भारी मात्रा में पत्थर और हथियार भी थे। सुनियोजित तरीके की इस साजिश का उद्देश्य सांप्रदायिक तनाव भड़काने के साथ साथ शहर को सांप्रदायिकता की आग में झोंकने का था। Jharkhand के 12 जिलों की माटी नहीं उगलेगी सोना, रोजगार की नई कवायद। कोयला, लोहा समेत दूसरे भारी उद्योगों की वजह से Jharkhand में ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन राष्ट्रीय औसत से अधिक है। जीवाश्म ईंधन यानी कोयले की खपत दुनिया भर में कम हो रही है। भारत में इसका उत्पादन और उपयोग दोनों कम करने की योजना बनाई गई है। Jharkhand के 12 से 14 जिले ऐसे हैं जहां कोयला उत्पादन की वजह से प्रत्यक्ष और परोक्ष तौर पर लोगों को रोजगार मिला हुआ है। खदानों से हो रहे प्रदूषण की वजह से जहां मिट्टी के स्वास्थ्य पर असर पड़ा है, वहीं जलवायु भी पूरी तरह से प्रभावित हुई है। वन एवं पर्यावरण विभाग ने 2030 तक राज्य में नेट न्यूट्रलिटी के लिए राज्य सरकार से टास्क फोर्स के गठन का प्रस्ताव रखा है। कोयला उत्पादन इन क्षेत्रों में लोगों को ग्रीन इकोनॉमी से जोड़ा जाएगा। Jharkhand में नीतीश का ऑपरेशन बीजेपी। भाजपा से तालमेल समाप्त करने के बाद लगातार विरोधी दलों के नेताओं संग बेहतर समन्वय की कोशिश में लगे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की नज़र Jharkhand पर भी है। चौदह लोकसभा सीटों वाले इस राज्य में भाजपा को पीछे धकेलने के लिए वे आने वाले दिनों में पुख्ता तैयारी के साथ सक्रियता बढ़ा सकते हैं। इसी रणनीति के तहत उन्होंने आरपी सिंह के हटने के बाद खाली हुई राज्यसभा की सीट पर Jharkhand से खीरू महतो को आगे करने की योजना बनाई थी।
Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण व नेतरहाट विद्यालय प्रबंधन समिति में लटका ताला। अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति नहीं होने से नेतरहाट विद्यालय प्रबंधन समिति तथा Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण में ताले लटके हैं। यह स्थिति लंबे समय से बनी हुई है। अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति नहीं होने से जहां नेतरहाट विद्यालय की प्रबंधन समिति भंग है, वहीं Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण में निजी स्कूलों की मनमानी के विरुद्ध सुनवाई नहीं हो पा रही है। बता दें, Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण में शिकायतों के आवेदन तो लिए जा रहे हैं, लेकिन उन पर कोई सुनवाई नहीं हो रही है। जिहादियों की गिरफ्त में Jharkhand, हिंदू लड़कियां सुरक्षित नहीं। हाल के दिनों में Jharkhand में हिंदुओं पर लगातार हो रहे अत्याचार पर विश्व हिंदू परिषद ने कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए कहा है कि Jharkhand जिहादियों की गिरफ्त में चला गया है। जिहादी मानसिकता के आतंकियों से हिंदू समाज की बहन बेटियां सुरक्षित नहीं हैं। इन लोगों का मन इतना बढ़ा हुआ है कि हमारे हिंदू भाइयों को भी निशाना बनाने से बाज नहीं आ रहे, चाहे वह जनजाति समाज के हों या दलित समाज के। स्कूल फीस नहीं जमा करने पर छह वर्षीय छात्रा को प्रिंसिपल ने धूप में खड़ा किया। रांची के चान्हो स्थित कैम्ब्रियन पब्लिक स्कूल बीजूपाड़ा में फीस नहीं देने के कारण एक छह साल की एक बच्ची को धूप में खड़ा किए जाने को लेकर शनिवार को अभिभावकों ने हंगामा किया। अभिभावक प्रिंसिपल को हटाने व उस पर कार्रवाई की मांग करते रहे। शुक्रवार को घटित इस मामले को लेकर बच्ची के पिता बीजूपाड़ा निवासी नितेश कुमार ने चान्हो थाना में लिखित शिकायत दर्ज कराई थी। इसमें उन्होंने आरोप लगाया था कि उनकी बेटी कैम्ब्रियन स्कूल में कक्षा एक में पढ़ती है। शुक्रवार को जब वह स्कूल में फीस जमा करने गए तो देखा कि उनकी बेटी कक्षा के बाहर धूप में खड़ी थी। स्कूल में हथियार लहराकर मुस्लिम युवकों ने छात्राओं को धमकाया। रांची जिले के ओरमांझी में स्थित प्रोजेक्ट प्लस टू उच्च विद्यालय में आसपास के कुछ मुस्लिम युवक हिंदू लड़कियों को धमकी देकर उन पर दोस्ती करने का दबाव डाल रहे हैं। हथियार लहराते हुए स्कूल में घुसे मनचले युवकों ने नौवीं कक्षा के छात्राओं को धमकी दी है कि दोस्ती करो नहीं तो उठा लेंगे। स्कूल के शिक्षकों व कुछ छात्राओं ने इसका विरोध किया तो उन्हें भी अंजाम भुगतने की धमकी दी। छात्राओं के अनुसार इस तरह की धमकी एक सप्ताह से आदिवासी और अन्य हिंदू लड़कियों को लगातार दी जा रही है। Jharkhand में शिक्षकों को दो माह से वेतन नहीं, सरकार को एक हफ्ते का अल्टीमेटम। प्रमाण पत्रों के सत्यापन नहीं होने के कारण दो माह से मानदेय नहीं मिलने को लेकर सहायक अध्यापकों पारा शिक्षक में रोष है। सहायक अध्यापकों के विभिन्न संघों ने रविवार को रांची में अलग अलग बैठक की, जिसमें जुलाई और अगस्त माह का मानदेय नहीं मिलने पर नाराजगी प्रकट की गई। कहा गया है कि जिला शिक्षा पदाधिकारियों की लापरवाही के कारण प्रमाण पत्रों का सत्यापन नहीं हो पाया, इसका खामियाजा सहायक अध्यापक भुगत रहे हैं। संघों की बैठक में मानदेय व अन्य मांगों को लेकर अलग अलग दिन धुरवा स्थित राज्य परियोजना कार्यालय के समक्ष धरना प्रदर्शन का निर्णय लेते हुए उग्र आंदोलन की चेतावनी दी गई है।
Jharkhand चैम्बर चुनाव, कल 610 लोगों ने किया वोटिंग। Jharkhand चैम्बर की नई कार्यकारिणी के लिए सुबह 9 बजे से ही मतदान जारी है, जो शाम सात बजे तक चला। इसके बाद रात नौ बजे तक रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। बता दें, चुनाव पदाधिकारी ललित केडिया और पवन शर्मा ने कहा है कि पहले दिन 610 मतदाताओं ने अपने मताधिकार का प्रयोग किया। कल दोपहर में मतदान शुरू होते ही तीनों टीम के प्रत्याशी और उनके समर्थक हर आने वाले मतदाताओं का हाथ जोड़कर अभिवादन कर रहे थे। साथ ही उन्हें अपने प्रत्याशी के पक्ष में मतदान करने का आग्रह भी कर रहे थे। भाषा और संस्कृति में छिपी है हमारी पहचान, आजसू सुप्रीमो। खरसावां के तसर मैदान में कुर्मी समाज की ओर से रविवार को करम पर्व का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में पहुंचे आजसू सुप्रीमो सह पूर्व डिप्टी सीएम सुदेश महतो ने कहा कि भाषा, संस्कृति और परंपरा के साथ साथ करम जैसे त्योहारों से ही हमारी पहचान है। करम हमारा मूल पर्व है। उन्होंने कहा कि हमें अपनी भाषा संस्कृति को बचाए रखना है। हमारी संस्कृति में ही हमारा परिचय छिपा हुआ है, इसलिए विरासत में मिली सांस्कृतिक धरोहर को बचाना जरूरी है। भाई की हत्या कर दफनाने की आरोपी बहन व प्रेमी अरेस्ट। Jharkhand के रामगढ़ जिले के पतरातू के बरतुआ गांव निवासी रोहित कुमार की हत्या कर सगी बहन व उसके प्रेमी ने उसे दफना दिया था। रविवार को उसका शव बाहर निकाला गया। दंडाधिकारी शिवशंकर पांडे व पुलिस की उपस्थिति में शव को बाहर निकाला गया। शव को बाहर निकालने के बाद उसकी पैकिंग कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। आपको बता दें कि पुलिस ने भाई की हत्या की आरोपी बहन चंचला कुमारी और उसके प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है और पूछताछ कर रही है। इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में पलामू के दो युवकों को मिला सम्मान। पलामू के दो युवा कलाकार युगांत बद्री पांडे और पिक्कू दुबे की दो अलग अलग फिल्म अंतर्राष्ट्रीय पटल पर धमाल मचाई है। तुर्की में आयोजित छठा golden beat international film festival 2022 में युगांत की फिल्म द स्पैरो और पिक्कू दुबे की फिल्म द लास्ट इनवेलप को अलग अलग कैटेगरी से सम्मान मिला है। दुर्गा पूजा गाइडलाइन जारी। दुर्गा पूजा, दीपावली, काली पूजा और छठ महापर्व पर विधि व्यवस्था को लेकर शनिवार को पूर्वी सिंहभूम जिला प्रशासन ने गाइडलाइन जारी की है। गाइडलाइन के मुताबिक दुर्गा पूजा में गुफानुमा पंडाल का निर्माण नहीं होगा, विसर्जन जुलूस में डीजे नहीं बजेगा, वहीं आतिशबाजी पर भी रोक रहेगी। विसर्जन में शामिल होने वालों की सूची दो दिन पहले अधिकारियों को देनी होगी। इस संबंध में डीसी विजया जाधव और एसएसपी प्रभात कुमार की ओर से संयुक्त आदेश जारी किया गया है।
जारी गाइडलाइन के बताया गया है कि आगामी 24 सितंबर से 10 नवंबर 2022 तक सुपर जोनल और जोनल अधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.